प्यार दोस्त सब्स्टिपले स्वागत है आप सभी को आपके पने इस प्यार यूट्यूब चैनल पे आज की शुडियों बताने वाला हूँ बिहार बोट कक्षा दसभी के नन हिंदी का पहला चेप्टर जिनका नाम है तू जिन्दा है तो जिन्दगी के जीत पर यकीन कर ये एक परकार की कवीता है और जिनका लेखक है संकर सैलन्द ची इस पार्ट से कुछ अबजिक्टिव और सब्जिक्टिव कोश्यन बताऊंगा जो बिहार बोट के स्टुटेंट के लिए अधिक लाबधायक सावित होंगे तो पार्ट का अबजिक्टिव स्टार्ट करने से पहले इस पार्ट के कुछ परिचाय है उसके बारे में जान लेते हैं तो यहाँ पर देखिए कवीता के परिचाय जानते हैं तो सबसे पहले प्रस्तूत कवीता तू जिन्दा है तो जिन्दगी के जीत पर यकीन कर गहरे जीवन राग और उत्सा को प्रकट करती है इस जीवन राग में अतीत के दुखदाई पलों को भूल कर आसा और जीत की नई आते ही रहते हैं इसी लिए सुख दुख से परे हमें एक ऐसा संसार या जीवन का निर्मान करना चाहिए जिससे अनंत सुख की संभावना बिधमान हो और या तभी संभव है जब तक कर्म जिन्दा है तो आप लोगों को मैं इसे समराज करके बता देता हूं कि ये जो कवी कवीता है गहरे जीवन राग और उत्सा को परकट करती है इसमें कहता है कि तू यदि जिन्दा है तो बैठो नहीं वहाथ जोरकर बैठना नहीं है तुमको जिन्दा है तो जिन्दगी के जीत पर यकिन कर अगर आ तुम दुखी हो तुम गरीब हो तो अपने हाथ पायर चल तो जिन्दगी के जीत पर यकीन कर तो चलिए अब इससे objective जो question पूछे जाते हैं उसमें मैं कुछ फी question लेकर के आया हूँ देखिए कुछ question कुछ इस परकार से हैं पहला जो objective question आप लोगों से पूछा जाएगा तू जिन्दगी के जीत पर यकीन कर के लेखा कौन है ये आप लोगों को भली बाती पता होगा कि संकर सैलेंदची और किसी भी पार्ट को स्टार्ट करने से पहले क्या पार्ट है और पार्ट के लेखा कौन है ये चानकारी आप लोगों को होना चाहिए क्योंकि इसी से 10 से 12 मार्क के objective question पूछे जाते हैं ये आप लोगों को भली बाती पता ही होगा तो आप लोग पार्ट और पार्ट का लेका के नाम जरूर याद रखें उसके बाद दूसरा question देखिए कौन सी कवीता गहरे जीवन राग और उत्सा को परकट करती है तो ये कवीता के परिचाय में ही आप लोगों को बता दिया है कि तू जिन्दा है तो उसक अतीत के दुखदाई पलों को भूलने की बात कर रही और जीत की नई दुनिया में स्वागत करने की प्रेरना की बात की गई है तो ये कवीता जो है वो तू जिन्दा है तो उसके पाद देखिए चार नमर कोशन है तू जिन्दा है तो कवीता में गम और सितम के वक्त की त उसके बाद यहां पर पांचमा कोस्टन है तू जिन्दा है तू कवीता में कारवा का क्या तातवरी है तू इसका आंसर जो है काफिला तो काफिले उसके बाद चौनमर कोस्टन है तू जिन्दा है तू कवीता किस समय को दरसाता है तो देखिए यह आजादी के समय का काल को द इसके बाद देखिए यहां पर सात्मा कोस्चन है हमारे कारवा को किसका इंतजार है तो हमारे कारवा को मंजीलों का इंतजार है उसके बाद आठ नमर कोस्चन है सुबा और साम के रंगे हुए गगन को जूम कर तु सुन जमीन गा रही है कब से जूम जूम कर पंक्ती कविता के लेखा कौन है तो देखिए इसमें पंक्ती कविता के लेखा भी पूछ सकता है या पंक्ती किस लेखा की द्वारा लिखा गया है तो ये भी पूछ सकता है या ये पंक्ती किस कविता से लिया गया है ये भी पूछ सकता है अगर पुछेगा कि किस कवीता से लिया गया है तो आप लोगों को पता है तू जिन्दा है तो उसके बाद इसका लेखा कौन है तो संकर सैले अनरजी तो अभी जो है लेखा पुछ रहा है तो इसलिए संकर सैले अनरजी 9 number question है कभीता में किसके सर कुचलने की बात कही गई है तो देखिए मुसीवतों की सर कुचलने की बात कही गई है तो आपका आंसर हो जाएगा मुसीवतों की उसके बाद 2 number question और ये last question है बुरी है पेट की आग, बुरे है दिल की दाग, पंक्ती के लेखक कौन है तो देखिए ये पंक्ती के लेखक संकर सैलेंदर जी है और कभीता के last पंक्ती है ये तो इसका आंसर हो जाएगा संकर सैलेंदर जी तो इस परकार से हमने आप लोगों के बीच objective question बताया अगर आपको इस परकार से सब्जिक्टिव question पूछा जाए कुछ भी subjective question तो आप इस परकार से कवीता के जो परीचा है उसको आप लीक सकते हैं subjective question में तो आसा करता हूँ आप लोगों को ये information अच्छा लगे और यदि आप चाहते हैं कि विहार बोट कक्षा 10 भी का तैयारी आप हमारे माध्यम से करें तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और चैनल में जो बेल आइकन हैंगा उसे भी दबा देचे ताकि विहार बोट से रिलेड़ कोई भी objective या subjective question अपलोड करूँगा सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यबाद जय हिद जय भारत